हेलो दोस्तों, आज हम present indefinite tense के बारे में स्टडी करेंगे। तो नॉर्मली आप सभी जानते होंगे present indefinite tense के बारे में। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत करिएगा, एंड तक वीडियो को देखिएगा, आपको बहुत नई नई चीज़ें जानने को मिलेगी। तो present indefinite की शुरुआत करते हैं। पहले थोड़ा डेफिनेशन पे मूव कर लेते हैं दोस्तों। हमारी present indefinite की डेफिनेशन क्या कहती है? The present indefinite tense represents an action that is regular और नॉर्मल और ट्रू। तो ये तो है दोस्तों हमारी बेसिक डेफिनेशन। तो इस डेफिनेशन से हमें कुछ नहीं लेना, हमें पहले इसकी आइडेंटिफिकेशन को जानना है, फिर हम रूल पे आएंगे दोस्तों। present indefinite tense की पहचान पे आते हैं। सबसे पहले पहचान क्या होती है दोस्तों? हमें सिखाया गया है टेंथ स्टैंडर्ड में या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हमें सिखाया गया है कि किसी भी हिंदी लाइन के पीछे हमें ता है, ती है, ते है, ऐसा कुछ मिले तो हम बोलेंगे कि present indefinite के हमारे, हमारे सेंटेंस है। तो दोस्तों मैं आपके सामने दो सेंटेंस प्रेजेंट करता हूं और ये बताना मुझे कि present indefinite के सेंटेंस इनमें से कौन सा है और कौन सा नहीं है। तो पहला सेंटेंस है दोस्तों, ये मेरा जूता है। दूसरा सेंटेंस है दोस्तों, हर चीज़ का वक्त होता है। तो आपके सामने दो सेंटेंस प्रेजेंट हैं और इन दोनों सेंटेंसों में से आपको चूज़ आउट करके बताना है कि कौन से वाला सेंटेंस present indefinite से बिलोंग करता है। तो मैं बता दूं आपकी नॉलेज के लिए दोस्तों, इनमें से सभी सेंटेंस present indefinite से बिलोंग नहीं करता है। और ये लॉजिक देखो दोस्तों, इन, इन दोनों सेंटेंसों के हिंदी में पीछे ता भी आया हुआ है और ये present indefinite के सेंटेंस है ही नहीं दोस्तों। क्यों नहीं है, कैसे नहीं है, हम आगे बात करेंगे। तो अब सीधे डायरेक्ट हम बात हमारे पॉइंट पे आते हैं। पॉइंट हमारा क्या है दोस्तों? देखो हमारा नॉर्मली स्ट्रक्चर होता है दोस्तों, पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर प्लस वर्ब, एस और S plus object plus other word. तो ये तो हमारा नॉर्मली स्ट्रक्चर होता है दोस्तों, हमें सिखाया जाता है बचपन से। तो इस स्ट्रक्चर को छोड़ के हम थोड़ी सी एडवांस, हम थोड़ी सी एक नई टेक्निक के बारे में बात करेंगे। आपके सामने दोस्तों प्रेजेंट करता हूँ मैं कुछ। देखो जैसे I, you, we, they, people, police, children, man, women, these, those. तो दोस्तों ये है हमारी प्लूरल कैटेगरी। क्या है? प्लूरल कैटेगरी, यानी कि एक से ज़्यादा दोस्तों, एक से ज़्यादा। और दोस्तों जब भी ये कैटेगरी यूज़ होगी और दोस्तों ये कोई एक्शन परफॉर्म करेंगे और अपने एक्शन में दोस्तों ता लेंगे या ती लेंगे या ते लेंगे, तो हम बोलेंगे कि present indefinite का हमारा सेंटेंस है दोस्तों। और ये प्लूरल कैटेगरी है दोस्तों, और ये एज अ सब्जेक्ट कहीं पे यूज़ होंगी और अपने साथ ता ते ती लेंगी तो present indefinite में बनाएंगे दोस्तों। और ना इसके साथ हमें एस लिखना है ना ई एस लिखना है, सिर्फ पॉजिटिव सेंटेंस बनाएंगे दोस्तों पहले। तो इनमें से कौन सा भी उठा लेता हूं दोस्तों, मैं, मैं उठाता हूं वे खाना खाते हैं।
क्या उठाया दोस्तों मैंने? वे खाना खाते हैं। तो इनमें से ये बताओ दोस्तों, वे खाना खाते हैं, वे की इंग्लिश क्या होगी? दे। और खाना खाने को क्या बोलते हो दोस्तों आप? ईट, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, दे ईट फूड। क्या खाते हैं? फूड। तो दे ईट फूड, यानी कि ये present indefinite बन गया। और लॉजिक एक और देखो दोस्तों, ये एक्शन परफॉर्म करेंगे, अगर वो खाना खाएंगे तो उनका माउथ है ना, मुंह जिसको बोलते हो माउथ, उनका माउथ हिलेगा, काम करेगा, और काम करेगा तो दोस्तों काम में क्या आ गया? ते आ गया। इस वजह से present indefinite में बन गया सेंटेंस। दूसरा एग्जाम्पल देखो दोस्तों, तुम खेलते हो। दूसरा सेंटेंस है तुम खेलते हो। इस सेंटेंस में पीछे क्या आ गया दोस्तों? ते आ गया। तो ते आ गया तो दोस्तों डायरेक्ट हम तुम की इंग्लिश क्या होती है? यू। और खेलने को क्या बोलते हैं दोस्तों? प्ले। प्ले हमारी फर्स्ट फॉर्म है और फर्स्ट फॉर्म ही लिखनी है जब ते आ गया पीछे present indefinite में, you play, तो तुम खेलते हो, सेंटेंस ट्रांसलेट हो गया दोस्तों। अब थर्ड एग्जाम्पल देखो दोस्तों, बच्चे टीवी देखते हैं। ऊपर वाली प्लूरल कैटेगरी की बात करें दोस्तों हम, बच्चे टीवी देखते हैं, तो इसके पीछे क्या आ गया? ते आ गया। अब सबसे पहले बच्चों को उठाओ, यानी कि बच्चे की इंग्लिश क्या होगी? चिल्ड्रन। और देखना क्या होता है दोस्तों? वॉच। क्या होता है? वॉच। टीवी देखोगे जब भी वॉच यूज़ करोगे, तो चिल्ड्रन वॉच टीवी, तो सेंटेंस बन गया हमारा बच्चे टीवी देखते हैं। तो ये हमारे प्लूरल टेंट्रम थी दोस्तों, प्लूरल कैटेगरी है, और प्लूरल कैटेगरी के साथ present indefinite में ना तो हम एस लिखते हैं ना ई एस लिखते हैं। तो दोस्तों ये तीनों के तीनों सेंटेंस को नाम दे देंगे हम पॉजिटिव सेंटेंस। क्या नाम दे देंगे? Positive sentence. और एक नाम से और जानेंगे इनको, किस नाम से जानेंगे दोस्तों? Affirmative sentence. क्या? Affirmative sentence. जब किसी भी सेंटेंस में ना तो नोट आए और ना क्या वाला इंटेरोगेटिव सेंटेंस हो, तो दोस्तों सिंपल हम उनको नाम दे देंगे पॉजिटिव सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस। इतना क्लियर हो गया दोस्तों। अब इसी के नीचे दोस्तों इसी की कैटेगरी है दोस्तों, इसी के नेबरहुड हैं, जैसे like he, she, it, man, women, this, that, any name plus singular subject, यानी कि प्लस सिंगुलर सब्जेक्ट। अब दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं, देखो आपके सामने दो चीज़ें दोस्तों, एक है एम ए एन और उसी के नीचे दोस्तों एम ई एन। जब दोस्तों एम ई एन मैन, यानी कि मैन में जब ई एन आ जाए, ई एन आ जाए तो प्लूरल होता है, और मैं M E N A N आ जाए दोस्तों वो होता है आपका सिंगुलर। क्या होता है? सिंगुलर। उसी तरह दोस्तों बिसाइड में देखो W O M N women और W O M E N, जब दोस्तों विमेन आ जाए, ई एन आ जाए तो प्लूरल होता है, और W A M W O M E N women आ जाए तो आपका सिंगुलर होता है। तो ये बातें आपको क्लियर होनी चाहिए दोस्तों। तो ये तो थी हमारी सिंगुलर कैटेगरी। सिंगुलर कैटेगरी के साथ देखो दोस्तों, जब भी सिंगुलर कैटेगरी कोई भी हिंदी लाइन में ता, ती, ते लेगी और इनके काम के साथ दोस्तों हमें पॉजिटिव सेंटेंस में या तो एस लगाना पड़ेगा या ई एस लगाना पड़ेगा। ई एस कब लगाएंगे और एस कब लगाएंगे दोस्तों? देखो ई एस कब लगाएंगे दोस्तों, बिसाइड में बॉक्स में देखो, जब भी हमें मिले वर्ब के साथ, क्रिया के साथ हमें मिले S S, C H, S H, Z और ओ, टी एच, तो दोस्तों हमें ये पैटर्न मिले किसके बाद मिले, क्रिया के ठीक बाद, यानी कि क्रिया, क्रिया में ही, वर्ब के पीछे ही हमें इनमें से कोई भी वर्ड मिल जाए तो दोस्तों हम इसके साथ यूज़ कर देंगे ई एस। जब वर्ब हमारी ता ते ती लेगी तो ई एस ऐड कर देंगे, और बाकी जितनी भी बच गई दोस्तों, लेफ्ट रह गई, उनके साथ हम सिंपल एस रख देंगे दोस्तों। क्या रख देंगे? एस रख देंगे। जैसे मैं एग्जाम्पल उठाऊं दोस्तों, third person singular category example उठाता हूं, वह पानी पीती है। क्या है? वह पानी पीती है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं लिखूंगा सी, कोई गर्ल है सी, उसके बाद दोस्तों इसका काम क्या है, इसका एक्शन क्या है दोस्तों, पानी पीना। तो पीने में दोस्तों क्या आ गया, ती ले लिया इसने, तो सी, और पीना क्या होता है, ड्रिंक। और ड्रिंक में दोस्तों अगर उसमें से, उस कैटेगरी में से इस बॉक्स में जितने भी लिखे हुए हैं वर्ड्स दोस्तों, लेटर, इनमें से कोई वर्ड मैच नहीं कर रहा है तो दोस्तों सिंपल एस रखना है। अगर इनमें से मैच कर रहा है तो दोस्तों आपको ई एस लगाना है। तो इनमें से तो मैच कर ही नहीं रहा, तो सिंपल आपको क्या रखना है, सी ड्रिंक्स वाटर, वो पानी पीती है। दूसरा एग्जाम्पल है दोस्तों, अमन स्कूल जाता है, हिंदी है दोस्तों, अमन स्कूल जाता है। तो दोस्तों इसका काम क्या है अमन का, स्कूल जाना, और जाने में क्या आ गया दोस्तों, ता आ गया। अब पहले मैं लिखूंगा दोस्तों Aman, A M N Aman, उसके बाद मैं क्या लगाऊंगा दोस्तों, गो। गो इसका काम है दोस्तों जाना, तो गो। तो मैंने बोला था जब थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी अपने साथ ता ते ती लेगी तो आपको पॉजिटिव सेंटेंस में या तो एस लगाना पड़ेगा या ई एस लगाना पड़ेगा। अब दोस्तों अमन के बाद दोस्तों गो आया हुआ है, और गो के पीछे यानी कि जी के पीछे क्या आ गया दोस्तों, ओ आ गया। और बॉक्स में मैंने बोला था अगर इनमें से कोई मैच कर जाए और ता ते ती ले ले तो आपको क्या लगाना है, ई एस लगाना है। तो दोस्तों यहाँ पे ई एस रखना पड़ेगा, अमन गोज टू स्कूल, आपका सेंटेंस बन गया दोस्तों। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं दोस्तों। मैं कहता हूँ कि मंजीत अपना काम करता है, और पीछे क्या आ गया दोस्तों, ता है, यानी कि ता आ गया। थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी है दोस्तों, थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी है तो क्या लगाओगे, सबसे पहले उठाओगे नेम, किसी व्यक्ति का नेम है, थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी है दोस्तों मंजीत। उसके बाद करना क्या होता है दोस्तों, डू. क्या होता है, डू. अब इस बॉक्स में देखो डू यानी कि डी के बाद क्या आ गया दोस्तों, ओ आ गया, और ओ आ गया तो उस इस बॉक्स में से कौन सा मैच करता है, ओ मैच करता है। तो क्या लगाएंगे हम इसके साथ, डू का क्या कर देंगे, डज बना देंगे। तो Aman does his work, Aman does his work. तो आपका सेंटेंस ये दोस्तों फ्रेम हो गया। तो हमारी प्लूरल कैटेगरी थी दोस्तों और सिंगुलर कैटेगरी थी।
तो सिंगुलर कैटेगरी के ये तीनों सेंटेंस है दोस्तों, और तीनों सेंटेंस को हम नाम दे देंगे पॉजिटिव सेंटेंस और अफर्मेटिव सेंटेंस। क्या नाम दे देंगे दोस्तों? पॉजिटिव सेंटेंस और अफर्मेटिव सेंटेंस। तो इनमें ना तो दोस्तों नोट आया हुआ है और ना इनमें क्या आया हुआ है। तो ये तो दोस्तों पॉजिटिव है, अफर्मेटिव है, present indefinite तातेती, ठीक है। अब प्लूरल कैटेगरी का दोस्तों नेगेटिव लेते हैं। क्या लेते हैं? प्लूरल कैटेगरी का दोस्तों हम नेगेटिव लेते हैं। मैं कह दूं दोस्तों वे खाना नहीं खाते, present indefinite में नेगेटिव कैटेगरी लेते हैं दोस्तों, वे खाना नहीं खाते। अब दोस्तों ता भी आ गया और नहीं भी आ गया। जब दोस्तों प्लूरल कैटेगरी के साथ like I, you, we, they, people, police, children, man, women, these, those, अगर इनके बाद दोस्तों अगर इनका नाम मेंशन हो किसी भी सेंटेंस में, किसी भी वाक्य में, और नहीं आ जाए दोस्तों और ता भी ले रखा हो, तो इनके नहीं के लिए दोस्तों इन सभी के पीछे आपको लगाना पड़ेगा डू, और उसके बाद लिख देना आप नोट, do not. जब इसका नेगेटिव बनाओगे दोस्तों, नहीं लेके आओगे सेंटेंस में, तातेती की बात होगी, तो इन सभी के पीछे आपको do not रखना पड़ेगा। मैं कह दूं कि वे खाना नहीं खाते, तो दोस्तों सबसे पहले मैं लिखूंगा दे, उसके बाद इन सभी के अगर नहीं लेके आना है इन सभी के पीछे, तो क्या बोला है मैंने, do not लगाना है। तो they do not, और खाना खाना क्या होता है दोस्तों, eat food, they do not eat food, आपका सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। दूसरा एग्जाम्पल है दोस्तों, तुम नहीं खेलते, तो तुम भी आ गया दोस्तों और नहीं भी आ गया, और पीछे क्या आ गया, ते भी आ गया। तो present indefinite की बात कर रहे हैं, तो यू, उसके बाद क्या लिखूंगा मैं, इन सभी के बाद मैंने क्या बताया था, you do not play, तुम नहीं खेलते, आपका सेंटेंस बन गया दोस्तों। अगला थर्ड एग्जाम्पल है, बच्चे टीवी नहीं देखते, तो दोस्तों बच्चे आ गया, तो प्लूरल कैटेगरी है चिल्ड्रन, चिल्ड्रन प्लूरल कैटेगरी दोस्तों, और नहीं आ गया तो चिल्ड्रन, उसके बाद क्या लगाना था इन सभी के पीछे, do not, क्या लगाना था, do not, children do not, उसके बाद देखना क्या होता है दोस्तों, वॉच, उसके बाद क्या देखना, टीवी, तो children do not watch TV, यानी कि बच्चे टीवी नहीं देखते। तो ये तो हो गया दोस्तों हमारा, इसको क्या नाम दे देंगे दोस्तों, इसको नाम दे देंगे नेगेटिव सेंटेंस। क्या नाम दे देंगे, नेगेटिव सेंटेंस, जिसको हिंदी में बोलते हैं आप नकारात्मक वाक्य। क्या, नकारात्मक वाक्य। अब दोस्तों थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी का नेगेटिव बनाते हैं। क्या बनाते हैं, थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी का नेगेटिव बनाते हैं। तो जैसे मैं कह दूं कि दोस्तों देखो, मैं कह दूं कि वह पानी नहीं पीता, वह पानी नहीं पीता, तो दोस्तों वह पानी पीता है तो आपने बनाया था सी, यानी कि he drinks water, he drinks water बना दिया था आपने। और अब मैं कहता हूं कि वह पानी नहीं पीता, तो इसमें क्या आ गया दोस्तों, नहीं आ गया। देखो दोस्तों जब भी ता तेती आ जाए और थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी के साथ आपको नहीं लेके आना हो और ता तेती हो, तो दोस्तों आपको इन सभी के साथ जैसे ही, सी, It, man, women, this, that, any name plus singular subject के साथ आपको present indefinite में ता ते ती के साथ डज नॉट आपको लगाना पड़ेगा नेगेटिव में, यानी कि नहीं आ जाए तो। तो डज नॉट लगाओगे इन सभी के साथ दोस्तों आप। जैसे मैं कह दूं वह पानी नहीं पीता, तो सबसे पहले रखोगे वह, वह कौन है, ही, ही। उसके बाद क्या लिख दोगे इन सभी के बाद, मैंने बोला है ही डज नॉट। उसके बाद दोस्तों आपको एस और एस हटा देना है, एस और एस हटा देना है, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रखनी है, ना तो एस आएगा ना एस आएगा, कोई भी चक्कर नहीं है, डायरेक्ट आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रखनी है। तो he does not drink water, क्या लिखोगे, he does not drink water. Drinks नहीं करना है दोस्तों, ड्रिंक रख देना है, he does not drink water. अब दूसरा एग्जाम्पल बोलते हैं, देखो दोस्तों, अमन हंसता है, अमन हंसता है तो आप क्या कैसे बोलोगे, अमन और हंसना क्या होता है, लाफ, और हंसना है, ता आ गया पीछे, तो इसमें या तो ऐसा लगाना था यस, अमन लाफ्स, ये सेंटेंस हो गया। अब अमन नहीं हंसता दोस्तों, एग्जाम्पल हमारा अमन नहीं हंसता है, तो नहीं भी आ गया दोस्तों और ता भी आ गया। तो मैंने बोला था जब नहीं आ जाए और ये सारे के सारे ता ले लें तो आपको इनके साथ एक ही लगाना है, नहीं के लिए डज नॉट रखना है दोस्तों, क्या रखना है, डज नॉट। तो अमन डज नॉट लाफ, क्या बोलोगे, अमन डज नॉट लाफ, तो आपका सेंटेंस दोस्तों बन जाएगा। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, मैं कह दूं वह गाना नहीं गाती। दोस्तों क्या है, वह गाना नहीं गाती, तो वह गाना नहीं गाती के लिए आप क्या बोलोगे दोस्तों, ता यानी कि ती भी आ गया पीछे, और किसकी बात कर रहे हैं दोस्तों, थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी की बात कर रहे हैं, प्रेजेंट इंडेफिनेट के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले आप रखोगे सी, और इन सभी के बाद मैंने क्या बोला है, आपको डज नॉट लगाना है जब नहीं आ जाए और ता की बात हो दोस्तों। सो शी डज नॉट, और गाना गाना क्या होता है दोस्तों, सिंग अ सॉन्ग। क्या होता है दोस्तों, सिंग अ सॉन्ग। तो सिंग अ सॉन्ग जब भी दोस्तों थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी का नेगेटिव बनाओगे आप, तो इसके साथ आपको डज नॉट तो लगाना है, बट आगे जो वर्ब आएगी दोस्तों बिना एस और एस की रखनी है, हटा देना है एस और एस, सीधी सीधी बात यह है दोस्तों। तो she does not sing a song, वो गाना नहीं गाती। तो इसको नाम क्या दे देंगे दोस्तों, इसको नाम दे देंगे नेगेटिव सेंटेंस। इन तीनों को नाम क्या दे देंगे, नेगेटिव सेंटेंस नाम दे देंगे दोस्तों, नकारात्मक वाक्य। तो इतना समझ में आ गया दोस्तों। अब इंटेरोगेटिव बनाते हैं दोस्तों, इंटेरोगेटिव यानी कि क्वेश्चन पूछते हैं। प्लूरल कैटेगरी present indefinite में बात कर रहे हैं, प्लूरल कैटेगरी का दोस्तों इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं। जैसे मैं कह दूं, जैसे I, you, we, they, people, police, children, man, women, these, those. दोस्तों इनके पहले मैं क्या लगा देता हूं, क्या मैं इनके पहले क्या लगा देता हूं दोस्तों, मैं कह दूं कि क्या वे खाना खाते हैं, तो दोस्तों मैंने क्या लगा दिया, क्या वे खाना खा, खाते हैं। तो दोस्तों देखो यहाँ पे क्या भी आ गया और सब्जेक्ट भी आ गया और पीछे क्या आ गया, ता भी, ते भी आ गया। तो तीनों चीजें आ गई दोस्तों, क्या भी आ गया, सब्जेक्ट भी है और पीछे ते भी आ गया। तो जब दोस्तों प्लूरल कैटेगरी हो और इनकी प्लूरल कैटेगरी के पहले दोस्तों क्या आ जाए और पीछे ते हो, तो सबसे पहले आप रखोगे do, in सभी के पहले डू, उसके बाद दोस्तों सब्जेक्ट, सब्जेक्ट हमारा क्या है, क्या वे खाना खाते हैं, do they, और उसके बाद क्या लिखना है दोस्तों, प्लूरल कैटेगरी के साथ तो दोस्तों ना तो एस लगाना है ना ई एस लगाना है, तो do they eat food, क्या वे खाना खाते हैं। अब यस में आंसर करोगे तो क्या लिखोगे दोस्तों, यस दे ईट फूड, और नो में आंसर करोगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, अब प्लूरल कैटेगरी का नेगेटिव तो बनाया दोस्तों आपने, do not लगाया था, no they do not eat food. तो इतना क्लियर हो गया होगा दोस्तों। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, जैसे मैं कह दूं क्या बच्चे टीवी देखते हैं, क्या लिखा हुआ दोस्तों, क्या बच्चे टीवी देखते हैं, तो चिल्ड्रन के पहले क्या आ गया दोस्तों, क्या आ गया, और क्या आ गया उसके बाद ते भी ले लिया, ते भी आ गया, क्या भी आ गया। तो सबसे पहले मैंने क्या बताया था, अगर ये क्या ले लें अपने आगे और पीछे क्या हो, ता ते ती हो, तो इनके पहले आपको डू रखना है, क्या रखना है, डू। तो डू चिल्ड्रन वॉच टीवी, और पीछे क्वेश्चन मार्क आ जाएगा दोस्तों, क्या आ जाएगा, क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। तो इतना क्लियर हो गया दोस्तों। प्लूरल कैटेगरी के पहले अगर आपको क्या आ जाए, क्या मिल जाए, तो क्या लिखोगे उसके लिए, आप डू रख दोगे इन सभी के पहले, और इनको क्या नाम दे देंगे दोस्तों, इंटेरोगेटिव सेंटेंस। क्या नाम दे देंगे, इंटेरोगेटिव सेंटेंस नाम दे देंगे दोस्तों। अब singular, third person singular category के पे आते हैं दोस्तों, जो एक ही होती है, जैसे he, she, it, man, women, this, that, any name plus singular subject. अब इनके पहले दोस्तों क्या रख देते हैं, क्या इनके पहले क्या लेके आते हैं, तो मैं इनके पहले क्या रख देता हूं, जैसे मैं कह दूं कि क्या वह पानी पीती है, क्या लिखा दोस्तों मैंने, क्या वह पानी पीती है। तो थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी के पहले मैंने क्या रख दिया दोस्तों, और पीछे क्या ले लिया इन्होंने, ती या ते या ता, इन्होंने ले लिया। अब मैं रख दूंगा, जब थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी के साथ आप क्या लगाओगे, आगे क्या आ जाए दोस्तों, तो उसके लिए इनका, इनकी इंग्लिश होगी दोस्तों, इन सभी के पहले रख देना आप डज, क्या रख दोगे, डज। तो डज सी, उसके बाद दोस्तों जब थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी के आगे क्या आ जाए तो एस और एस का कोई चक्कर नहीं है दोस्तों, सिर्फ आपको एस हटा देना है, बात ही नहीं करनी है एस की। तो सो डज सी, पीना क्या होता है दोस्तों, ड्रिंक वाटर। तो यहाँ पे ड्रिंक्स मत कर देना दोस्तों, अगर ड्रिंक्स कर दोगे तो गलत हो जाएगा। तो डज सी ड्रिंक वाटर और क्वेश्चन मार्क लिख दोगे, क्या लिख दोगे दोस्तों, क्वेश्चन मार्क आपका ये हो जाएगा। मैं कह दूं कि क्या वह इंग्लिश बोलता है, क्या एग्जाम्पल है दोस्तों हमारा, क्या वह इंग्लिश बोलता है। तो दोस्तों सबसे पहले इसके पीछे पहले क्या आ गया, क्या, और इसने क्या ले लिया पीछे, ता, ता भी ले लिया और क्या भी आ गया, और थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी दोस्तों इन सभी से पहले आपको डज रखना है, क्या रखना है, डज रखना है। जब ता ले ले हिंदी में पीछे, so does he speak English, speaks नहीं करना दोस्तों, अगर स्पीक्स कर दिया तो रॉन्ग हो जाएगा। डज सी स्पीक इंग्लिश और क्वेश्चन मार्क लिख दोगे आप, क्या लिख दोगे, क्वेश्चन मार्क लिख लोगे, लिख दोगे। तो दोस्तों ये इन, इन सेंटेंसेस को क्या बोल देंगे हम, नेगेटिव, इनको बोल देंगे दोस्तों इंटेरोगेटिव सेंटेंस। क्या बोल देंगे दोस्तों, इंटेरोगेटिव सेंटेंस इनको बोल देंगे हम।
अब दोस्तों नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस के बारे में हम डिस्कस करेंगे। पहले हम प्लूरल कैटेगरी के साथ नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस को यूज़ करेंगे। नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे हमें नेगेटिव इंटेरोगेटिव भी मिल जाता है और नेगेटिव भी मिल जाता है, और पीछे हमें प्रेजेंट की फॉर्म हो या कंटिन्यूस की फॉर्म हो, पास्ट की फॉर्म हो या फ्यूचर की फॉर्म हो, वो तो अलग सिनेरियो दोस्तों। अब एग्जाम्पल है दोस्तों आपके सामने नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस का, क्या बच्चे नहीं खेलते हैं? तो देखो दोस्तों इस सेंटेंस को देख के आपको क्या लगता है, आपके सामने क्या भी आ गया और सेंटेंस में नहीं भी आ गया और सेंटेंस में दोस्तों साथ में ते भी आ गया। और मैंने बताया present indefinite की आइडेंटिफिकेशन क्या होती है, ता ते ती आ जाए, सभी को पता है। तो क्या बच्चे नहीं खेलते, तो क्या के लिए दोस्तों प्लूरल कैटेगरी में क्या लगाते थे हम, हम लगाते थे दोस्तों डू, पहले पढ़ चुके हैं इसके बारे में, डू। उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है दोस्तों चिल्ड्रन, हमारा सब्जेक्ट क्या है, चिल्ड्रन। अब दोस्तों नहीं आया हुआ है सेंटेंस में, क्या आया हुआ है, नहीं। तो नहीं के लिए दोस्तों क्या लगाना है हमें, नोट रख देना है। यहाँ पे do note नहीं लगाना है दोस्तों, सिंगल नोट रखना है। Do children not play, क्या लिखना है दोस्तों, do children not play. इसी के नीचे दो, देखो दोस्तों इसको कॉन्ट्रैक्ट करके भी लिख सकते हैं दोस्तों। इस do not को इकट्ठा लिख लो आप, do not इसको डाउन कर लो या do not उसके बाद चिल्ड्रन प्ले, इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो दोस्तों। अब इसका या तो यस में आंसर करोगे या नो में आंसर करोगे। देखो दोस्तों जब नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस का आप यस में आंसर करते हो दोस्तों, उसमें आपको क्या लगाना पड़ेगा, उसमें दोस्तों आपको यानी कि नोट लेके आना पड़ेगा। क्या लेके आना पड़ेगा दोस्तों, आपको नोट लेके आना पड़ेगा। जैसे मैं, हमारा एग्जाम्पल क्या था, क्या बच्चे नहीं खेलते हैं, do children not play या do not children play. तो यस में आंसर करेंगे तो yes children do not play. कई बच्चे यहाँ पे गलती कर देते हैं दोस्तों, यहाँ पे यस वाले में बोलेंगे, यस में तो नेगेटिव आता ही नहीं। जब नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाओगे दोस्तों उसमें तब नोट लेके आना पड़ेगा आपको, yes children do not play. इसमें थोड़ा सा उल्टा होता है, अपोजिट होता है थोड़ा सा। अब नो वाले में नोट, नो वाला लेके आओगे तो उसमें आपको नोट लिखना ही नहीं, नो चिल्ड्रन प्ले, क्या लिखोगे, नो चिल्ड्रन प्ले। तो, तो ये तो हो गया हमारा एग्जाम्पल दोस्तों। अब एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, जैसे एग्जाम्पल नंबर सेकंड आपके सामने है, क्या वे स्कूल नहीं जाते, क्या वे स्कूल नहीं जाते। वे कौन है दोस्तों, दे, पहले पढ़ चुके हैं इसके बारे में। और इसके पहले क्या आ गया, क्या आ गया, और हमें क्या मिल गया साथ में, नहीं मिल गया, और नहीं के बाद क्या मिल गया, ते मिल गया। present indefinite के बारे में बात कर रहे हैं तो ते आ गया। तो दोस्तों प्लूरल कैटेगरी के साथ हमने क्या लगाना था, क्या के लिए, do, do रख देंगे। उसके बाद दे, उसके बाद क्या लिखना है, नोट लेके आना है नेगेटिव इंटेरोगेटिव में, do they not. उसके बाद उनका काम क्या है दोस्तों, स्कूल जाना, तो गो टू स्कूल, आपका नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस फ्रेम हो गया। अब इसका यस में आंसर करेंगे तो दोस्तों क्या करेंगे, yes they do not go to school. अब दोस्तों यस वाले में जब नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस को आप लिखोगे तो दोस्तों आपको यस में आंसर करते हुए नोट लगाना ही लगाना पड़ेगा। ये मत सोचो कि यस आ गया तो हमें नोट नहीं लगाना, लगाना पड़ेगा दोस्तों। Yes they do not go to school. अब नो वाला कैसे करोगे, no They go to school. ये तो थी दोस्तों प्लूरल कैटेगरी के एग्जाम्पल थे। आप हज़ारों एग्जाम्पल बना सकते हो ऐसे दोस्तों, बस आपको डायरेक्शन पता चल गई, अब प्रैक्टिस करना आपका काम है दोस्तों। अब दोस्तों थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी के एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों। Example number one singular category आपके सामने दोस्तों, क्या वह नहीं पढ़ती है? क्या है दोस्तों, क्या वह नहीं पढ़ती है? क्या भी आ गया दोस्तों, और थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी कौन है? सी, कोई गर्ल है दोस्तों। उसके बाद क्या आ गया? नहीं, और पीछे क्या आ गया दोस्तों? टी। पता है जब दोस्तों पहले पढ़ चुके हैं थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी के साथ अगर क्या आ जाए और पीछे टी हो तो दोस्तों हमें क्या लगाना पड़ता है? डज, पता है आप सभी को। तो डज, उसके बाद क्या लिखना है? सी, उसके बाद दोस्तों नोट लिखना है, डज सी नोट स्टडी, उसके बाद क्वेश्चन मार्क लगा देना है। क्या लगा देना है दोस्तों? उसके बाद क्वेश्चन मार्क लगा देना है। अब दोस्तों यस वाला कैसे करोगे? यस वाला आंसर करो, yes she does not study. तो उसी की तरह दोस्तों जैसे प्लूरल कैटेगरी का हमने फ्रेम किया था सेंटेंस, उसी तरह इसका भी करेंगे, yes she does not study. अब नो वाला कैसे बनाओगे? No she studies, no she studies. दोस्तों थोड़ा सा अजीब लगेगा आपको, आपको लगेगा कि नो वाले में तो यानी कि हम नोट लेके आए, नोट, नोट नहीं लगा सकते, अब यस वाले में हम नोट लगा रहे हैं। दोस्तों नेगेटिव इंटेरोगेटिव का थोड़ा सा लॉजिक है यहाँ पे, ये थोड़ा सा अलग है, इन, इस पैटर्न से थोड़ा सा अलग है। अब दोस्तों present indefinite के हमने नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाना सीख लिया दोस्तों। अब इन्हीं के साथ दोस्तों डब्ल्यू एच फैमिली को present indefinite में कैसे यूज करेंगे दोस्तों? जैसे डब्ल्यू एच फैमिली कौन कौन सी होती है हमारी, जैसे देखो what, why, how, who, whom, when, where. तो दोस्तों ये हमारी क्या होती है? डब्ल्यू एच फैमिली होती है। जैसे मैं एग्जांपल बोल दूं दोस्तों, क्या बच्चे बोलते हैं, प्लूरल कैटेगरी दोस्तों, क्या बच्चे बोलते हैं, क्या के लिए क्या लगाना है आगे? डू, तो डू लगा दिया। उसके बाद सब्जेक्ट क्या हमारा? चिल्ड्रन, बच्चे, सो डू चिल्ड्रन स्पीक. अब दोस्तों ये बताओ मुझे, बच्चों के पहले क्या आ गया इस सेंटेंस में, क्या आ गया? अब जब डब्ल्यू एच फैमिली यूज करोगे ना दोस्तों, तो ये क्या है ना पीछे चला जाएगा उठ के, और जो बच्चे हैं ना वो आगे आ जाएंगे। जैसे मैं एग्जाम्पल लूँ दोस्तों, बच्चे क्या बोलते हैं, क्या बोलोगे, बच्चे क्या बोलते हैं, तो ये बच्चे यानी कि बच्चे आगे आ गया और क्या पीछे चला गया दोस्तों। तो जब भी डब्ल्यू एच फैमिली यूज़ करोगे do does के साथ दोस्तों, आपको सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली लिखनी पड़ेगी, उसके बाद अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट्स, सब्जेक्टों के अकॉर्डिंग आपको do does रखना पड़ेगा। उस डब्ल्यू एच फैमिली के बाद डू लिखना है डज, तो यानी कि बच्चों के साथ क्या लगाना है, do. What do children speak, यानी कि बच्चे क्या बोलते हैं। तो ये फ्रेम हो गया सेंटेंस दोस्तों। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, क्या हम खेलते हैं, तो सिंपली सब्जेक्ट से पहले क्या आ गया, क्या, तो हमें पता ही है सब्जेक्ट से पहले क्या आ गया तो क्या लगाना है, do. प्लूरल सब्जेक्ट हमारा, सो do we play, क्या हम खेलते हैं। अब इसकी डब्ल्यू एच फैमिली में यूज करते हैं दोस्तों। अब यानी कि हम जो हम है ना वो उठ के आगे चला गया और क्या पीछे आ गया दोस्तों, हम क्या खेलते हैं, तो क्या के लिए क्या लगाना आगे, डू। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब क्या है दोस्तों present indefinite की? Do. What do we play, यानी कि हम क्या खेलते हैं। थोड़ा सा लॉजिक है दोस्तों, प्रैक्टिस करोगे तो समझ जाओगे आसानी से। अब थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी के साथ डब्ल्यू एच फैमिली यूज कैसे करेंगे दो, दो, दोस्तों देखो एक एग्जांपल लेते हैं। क्या वह जाती है, तो यहाँ यानी कि यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है दोस्तों, डज सी गो, यानी कि सब्जेक्ट से पहले क्या आ गया, डज सी गो। अब इसका डब्ल्यू एच फैमिली में यूज कैसे करेंगे दोस्तों? अब यहाँ पे मैं व्हेन से क्वेश्चन उठा लेता हूँ, जैसे वह कब जाती है। दोस्तों देखो वह उठ के आगे चला गया और डब्ल्यू एच फैमिली की जो हिंदी है वो पीछे आ गई। वह कब जाती है, तो सबसे पहले व्हेन रखोगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब क्या है दोस्तों थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट की present indefinite में does. When does he go, वह कब जाती है। अब व्हेन की जगह पे दोस्तों हाउ रख लो, वह कैसे जाती है, how does he go. अब मैं कह दूं कि वह वाई रख लो, वाई जिसको बोलते हो हिंदी में क्यों, वह क्यों जाती है, why does he, why does she go, why does she go. तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा present indefinite का हमने जो बेसिक फॉर्मेशन था दोस्तों, मैंने इतना बेसिक से करवाया है, आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा इतना बेसिक से, और बिल्कुल जिसको कुछ भी नहीं आता ना उसका भी बेस बनने लग जाएगा अगर ध्यान से वीडियो को वॉच करोगे तो। तो अब दोस्तों हमने पीछे जितना बेसिक से करवाना था वो करवा दिया है। अब हम one by one present indefinite के रूल पे आएंगे दोस्तों, जो आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही फ्रूटफुल रहेगा। तो रूल नंबर पहला आप अपनी कॉपी में साथ में लिख भी लेना और इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लेना साथ में। तो रूल नंबर पहला है दोस्तों, there are certain adverb of frequencies. कुछ एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसीज है दोस्तों, ये एडवर्ब आपको कहीं पे भी मिलेंगी तो सोच लेना present indefinite लिखना है आपको, वहाँ पे ऐड करना है। जैसे लाइक मैं कुछ वर्ड बताता हूँ आपको, देखो फर्स्ट है generally, usually, normally, always, frequently, never, rarely, barely, seldom, scarcely, often, hardly. तो दोस्तों ये एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसीज है, कुछ एडवर्ब्स हैं इनमें से। तो दोस्तों अगर ये कहीं पे भी यूज़ मिलेंगी, पहली बात तो नोट करना इनके साथ present indefinite, ये कहीं पे भी आ जाए present indefinite ऐड करना है। थर्ड पर्सन है तो एस और एस, पॉजिटिव है तो एस और एस लगाना है, प्लूरल कैटेगरी है तो कुछ नहीं लगाना, वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, डिस्कस कर चुका हूँ। और दोस्तों ये वाले वर्ड है ना, इनका यूज़ कहाँ पे होगा, मेन वर्ब से पहले और सब्जेक्ट के ठीक बाद। कहाँ पे होगा दोस्तों, मेन वर्ब से पहले और सब्जेक्ट के ठीक बाद। अब दोस्तों मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, एग्जाम्पल की हेल्प से आप अच्छी तरह समझ पाओगे। पहला एग्जाम्पल है दोस्तों, we normally dash for a morning walk. क्या लिखा हुआ एग्जाम्पल हमारा, We normally dash for a morning walk. अब दोस्तों ये बताओ वी के बाद क्या आ गया? नॉर्मली। मैंने बताया था ना इन ये सारे के सारे वर्ड है ना जो, ये सब्जेक्ट के ठीक बाद यूज होंगे। कहाँ पे होंगे? सब्जेक्ट के ठीक बाद। और ये वर्ड यूज होंगे तो सोच लेना प्रेजेंट इंडेफिनिट आपको लिखना है। तो we normally dash for a morning walk. तो ए ऑप्शन देता हूं आपको, ए ऑप्शन में है गो, बी में है वेंट, सी में है गोज और डी में है गोइंग। तो ये बताओ मुझे दोस्तों वी क्या है? प्लूरल कैटेगरी का है, पहले एक बात कर चुके इसके बारे में। तो वी के साथ क्या लिखना था? present indefinite में गो लिखना था, गोज लिखना था, या गोइंग लिखना था, या वेंट लिखना था। वेंट तो आ ही नहीं सकता, पास्ट हो गया। गोइंग आ ही नहीं सकता, present indefinite में गोइंग I N G कहाँ से आ गया? तो एस और एस किसके साथ लगाना है? प्लूरल कैटेगरी के साथ। मैंने बोला था एस और एस तो लिखना ही नहीं। अब ऑप्शन क्या बच गया हमारा? ऑप्शन दोस्तों बच गया ए। तो यहाँ पे आ जाएगा we normally go for a morning walk. पता कैसे चला कि present indefinite ही भरना है, फिल करना है? नॉर्मली आ गया दोस्तों, क्या आ गया? नॉर्मली आ गया। तो आपको पता होना चाहिए present indefinite की फॉर्म फिल आउट करनी है। दूसरा एग्जाम्पल देखो दोस्तों, he never dash tea in the morning. क्या लिखा हुआ दोस्तों? He never dash tea in the morning. तो ए ऑप्शन देखो दोस्तों, ए ऑप्शन में है टेक्स, बी में है टेक, सी में है टुक और डी में है टेकन। तो दोस्तों ये बताओ, चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और मैंने बताया था इन वर्डों के बाद, यानी कि ये वर्ड जब भी यूज होंगे सब्जेक्ट के बाद यूज होंगे। ही के बाद क्या आया है? नेवर, और नेवर इसमें दे रखा है दोस्तों। और दोस्तों जब भी नेवर आ जाए ना, नेवर के बाद थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी का पॉजिटिव सेंटेंस होगा तो दोस्तों आपको एस और एस तो लगाना ही लगाना पड़ेगा नेवर के बाद। नेवर नहीं है, कुछ वर्ड है देखो जैसे सेल्डम, स्केर्सली, हार्डली और बेयरली और नेवर, ये कुछ ऐसे वर्ड है, ये नो तो इनमें दोस्तों नोट नहीं आएगा क्योंकि नेवर के अंदर ही नोट छिपा हुआ है, इस वजह से यहाँ पे नोट तो है बट एस और एस तो लेगा ही लेगा। तो ही नेवर, यहाँ पे क्या लिख दोगे, ही के साथ थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी है तो एस और एस लगाना है दोस्तों। तो he never takes tea in the morning, तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। तीसरा एग्जाम्पल देखते हैं, देखो दे ऑफन डैश क्रिकेट। क्या लिखा हो दोस्तों? दे ऑफन डैश क्रिकेट। अब दोस्तों ये बताओ हमें क्या पता चलेगा कि क्या भरना है इसमें? आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो दोस्तों किससे पता चलेगा कि प्रेजेंट की फॉर्म भरनी है? आपके सामने दोस्तों ऑफन आ गया, क्या आ गया? ऑफन। इसको दो तरीके से बोल सकते हैं, इसको कई बोलेंगे ऑफ्टन और कई बोलेंगे ऑफन। दोनों बोथ आर करेक्ट दोस्तों, दोनों के दोनों सही हैं। या तो बोल लो आप ऑफन या बोल लो आप ऑफ्टन, दोनों सही है। तो दे के बाद इनका, इन वर्डों का यूज मैंने कहाँ पे बताया था करना है, ठीक सब्जेक्ट के बाद और ठीक मेन वर्ब से पहले। तो दोस्तों यहाँ पे प्ले आएगा या प्लेड आएगा या प्लेइंग आएगा, प्लेज आएगा। दोस्तों present indefinite में आईएनजी का तो नाम ही खत्म है, होता ही नहीं यूज, तो सी, सी ऑप्शन कट गया आपका। ईडी यानी कि प्लेड पास्ट की फॉर्म है दोस्तों, बी कट गया आपका।
अच्छा, प्लेज और प्ले में से क्या आएगा दोस्तों? प्लूरल कैटेगरी है दोस्तों present indefinite की, और प्लूरल कैटेगरी के बारे में मैं आपसे बात कर चुका हूं। तो यानी कि प्लेज आएगा, प्ले आएगा, तो यहाँ पे लिखोगे दोस्तों प्ले, यानी कि प्लूरल कैटेगरी के साथ एस और एस का फंडा नहीं है दोस्तों। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों कुछ और वर्ड हैं, इन इसी के नीचे वर्ड बोलता हूं मैं कुछ, जैसे वर्ड है दोस्तों डेली, पहला वर्ड दोस्तों daily, habitually, repeatedly, weekly, yearly, annually, hardly, every day, occasionally, regularly, every month, every year, every week, every night, on Sundays, on Mondays, on Fridays, once a day, once a month, once a year, once a week, twice a day, twice a month, twice a week, twice a year, three times a day, three times a month, three times a week, three times a year, all the time, most of the time, now and then, every so often, on every occasion. तो दोस्तों ये वाली कैटेगरी है ना, जो जो पहले वाले वर्ड थे उनका यूज करना था ठीक सब्जेक्ट के बाद वर्ब के पहले, यानी कि मेन वर्ब के पहले। अब जो दोस्तों अब ये वाले वर्ड मैंने बताए हैं ना, इनका यूज दोस्तों सेंटेंस के पीछे करना है। कहां पे करना है दोस्तों? ये सारे के सारे वर्ड दोस्तों जब भी यूज करोगे आप सेंटेंस के पीछे रख देना, सेंटेंस के एंड में रख देना दोस्तों। एग्जाम्पल लेता हूं दोस्तों, जैसे मैं कह दूं कि they dash to school every day, क्या लिखा हो दोस्तों? They dash to school every day. A option में क्या लिखा हो दोस्तों? गो, और बी में है गोज, सी में है वेंट, और डी में दोस्तों गोन। तो दोस्तों हमें पता कैसे चलेगा कि present indefinite भरना है? तो दोस्तों क्या आ गया पीछे? एवरी डे। क्या आ गया? Every day. और कैटेगरी कौन सी है दोस्तों? प्लूरल कैटेगरी है। और सेंटेंस कौन सा दोस्तों? अफर्मेटिव, पॉजिटिव बता चुका हूं पहले इसके बारे में मैं। तो दे के साथ दोस्तों गोइंग तो यानी कि वेंट तो आ ही नहीं सकता, पास्ट तो पास्ट के बारे में बात ही नहीं कर रहे, तो ना तो वेंट आ सकता ना गोन। सी और डी ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। ए और बी में से क्या आएगा? प्लूरल कैटेगरी के साथ एस और एस नहीं लगाना था, तो ऑप्शन क्या बच गया हमारा? तो आ जाएगा गो। क्या आ जाएगा दोस्तों? ये ऑप्शन आ जाएगा गो। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों। दूसरा एग्जाम्पल है देखो, he dash a bath once a day, he dash a bath once a day. तो ए ऑप्शन क्या है दोस्तों? टेक्स, बी में है टेक, सी में है टुक और डी में है टेकन। तो दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए हैं। अब हमें पता कैसे चलेगा कि क्या भरना है? तो दोस्तों पीछे देखो क्या आया हुआ है, वंस अ डे। और मैं वर्ड पीछे करवा चुका हूं कि Once a day, once a month, twice a day, अगर ये आ जाएं और कहाँ पे यूज़ किया इनका सेंटेंस के पीछे, तो ये आ जाए तो दोस्तों present indefinite भरना है। बट आपको पर्सन पता होना चाहिए, प्लूरल है, सिंगुलर है, नेगेटिव है, क्या है। तो ये दोस्तों थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी का एग्जाम पर्सन है, सब्जेक्ट है, और इसके साथ क्या लगाते हैं पॉजिटिव अफर्मेटिव सेंटेंस में, वर्ब के साथ एस और एस टेक देते हैं। तो यानी कि टू कट गया, सी और डी ऑप्शन तो आपका एलिमिनेट हो गया दोस्तों। अब कंपटीशन है ना जो ए और बी में है, तो ए आएगा या बी आएगा। तो दोस्तों थर्ड पर्सन सिंगुलर कैटेगरी के साथ पॉजिटिव सेंटेंस में दोस्तों ए यानी कि ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, मेन वर्ब के साथ एस और एस। तो he he takes a bath once a day, तो आपका सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। तो एक एग्जांपल और लेते हैं, थोड़ी और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। People dash to the zoo on Sundays, people dash to the zoo on Sundays. A option देखते हैं दोस्तों, ए ऑप्शन में क्या है, गो, बी में है गोज, सी में है वेंट और डी में है गोन। तो दोस्तों ये बताओ मुझे पीपल कौन सी कैटेगरी है दोस्तों? आप बोलोगे प्लूरल कैटेगरी हमने हम पहले पढ़ चुके हैं, और पता कैसे चलेगा कि present indefinite भरना है दोस्तों। पीछे क्या आ गया, गौर गौर से देखो, ऑन संडेज, हम पीछे पीछे वर्ड किए हैं ना हमने, ऑन संडेज आ गया तो दोस्तों क्या भरोगे आप, आप सी और डी ऑप्शन तो आपका कट गया दोस्तों। अब पीपल, पीपल के साथ पीछे हमने एस और एस लगा था दोस्तों present indefinite में, आप बोलोगे नहीं लगाया था और लगता भी नहीं, प्लूरल कैटेगरी के साथ एस और एस आता ही नहीं दोस्तों, में डायरेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो ऑप्शन क्या बच गया आपका, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों अब हमने ये बेसिक पढ़ लिया, अब रूल नंबर सेकंड की तरफ मूव ऑन करते हैं दोस्तों। अब रूल नंबर सेकंड में हम दोस्तों आपके साथ कुछ ऐसी वर्ब्स यानी कि कुछ ऐसी क्रियाएं डिस्कस करेंगे जो लगभग 80% present indefinite में ही यूज़ करनी है। हालांकि वो वर्ब्स पास्ट में भी यूज़ हो सकती हैं, फ्यूचर में भी यूज़ हो सकती हैं, बट आप 80% यानी कि 80% आप देखोगे कि present indefinite में यूज़ मिलेंगे आपको। तो वर्ब्स कौन कौन सी है दोस्तों, आइए डिस्कस डिस्कस करते हैं। पहली है दोस्तों see, hear, smell, notice, recognise, taste, appear, seem, love, hate, abhor, despise, detest, like, dislike, hope, doubt, admit, accept, refuse, deny, prefer, regard, satisfy, want, wish, desire, intend, please, displease, mean, suppose, think, imagine, recall, recollect, remember, forget, believe, know, trust, Own, possess, have, belong to, keep, consist of, contain, comprise, include, involve, cost, deserve, depend, feat, owe, lack, require, resemble, need, dare, sound, mind, appreciate, understand, care, loathe, perceive, realize, agree, consider, adore, admire, fear, expect, differ. तो दोस्तों ये कुछ सेलेक्ट, सेलेक्टेड वर्ब्स हैं। इन वर्ब्स के साथ आपको present indefinite यूज़ करना है, यानी कि इन, इन वर्ब्स में से किसी भी वर्ब्स को एग्जामिनर उठा के दे देगा और उस वर्ब्स में दोस्तों I N G add कर देगा और वहाँ पे वो गलत हो जाएगी। आपको वो I N G हटा के present indefinite की फॉर्म यूज़ करनी है दोस्तों वहाँ पे। जैसे एग्जांपल ले लूँ दोस्तों, मैं कह दूँ कि we are seeing with our eyes. क्या लिखा हो दोस्तों? We are seeing with our eyes. तो दोस्तों इस सी वर्ड में, सी वर्ब में I N G लगा दिया, तो इसके साथ इन सभी वर्ब्स के साथ I N G का कोई चक्कर नहीं है दोस्तों, कभी भी I N G के साथ यूज नहीं मिलेंगे दोस्तों ये वर्ब्स, लगभग आपको present indefinite में यूज करना पड़ेगा। तो इसका करेक्ट सेंटेंस क्या हुआ दोस्तों? We see with our eyes, यानी कि हम अपनी आंखों से देख नहीं रहे हैं, यानी कि हम अपनी आंखों से देखते हैं। तो दोस्तों ये क्लियर हो गया। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, मैं एग्जाम्पल लेता हूं दोस्तों, मैं कह दूं कि this book is belonging to me. क्या लिखा हो दोस्तों? This book is belonging to me. तो दोस्तों बिलोंग वर्ड आ गया ना, बिलोंग वर्ड के साथ I N G आता ही नहीं दोस्तों, कभी आएगा क्या? present indefinite में लेके जाओ इस वर्ब को और इसको क्या करोगे? This book belongs to me. क्या हो जाएगा दोस्तों correct sentence? This book belongs to me. अगला एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों, I am remembering him. क्या है दोस्तों? I am remembering him. तो इसका करेक्ट सेंटेंस क्या हुआ? रिमेंबर वर्ड के साथ I N G नहीं लिखना दोस्तों, present indefinite में बनाओगे आप। I remember him, यानी कि मैं उसको याद करता हूँ, याद कर रहा हूँ, ये नहीं आएगा दोस्तों, मैं याद करता हूँ। तो ये क्लियर हो गया दोस्तों। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए अच्छा रहेगा। मैं कह दूँ we are smelling with our nose. क्या लिखा हो दोस्तों? We are smelling with our nose. तो इसका करेक्ट सेंटेंस क्या होगा? स्मेल वर्ड के साथ कभी भी I N G नहीं आता दोस्तों, क्या नहीं आता? I N G नहीं आता। तो इसका करेक्ट सेंटेंस होगा दोस्तों we smell with our nose. क्या होगा? We smell with our nose.
तो दोस्तों कुछ ये सेलेक्ट, सेलेक्टेड वर्ब्स थी। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। और इसके नेक्स्ट यानी कि रूल नंबर थर्ड पे मूव ऑन करते हैं दोस्तों। अब अब हम दोस्तों नेक्स्ट रूल पे मूव ऑन कर चुके हैं। तो अब ये नेक्स्ट रूल है दोस्तों फॉर टेलिंग अ हैबिट, यानी कि हैबिट बताने के लिए दोस्तों present indefinite का यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल मैं एग्जांपल लेता हूँ, जैसे कि वह जल्दी उठता है। उठना उसकी क्या है दोस्तों, उठना उसकी आदत है। हैबिट का मीनिंग क्या होता है, आदत। आदत बताने के लिए present indefinite का यूज़ कर रहे हैं हम। तो आदत बताने के लिए present indefinite का यूज़ करते हैं। और ये सेंटेंस क्या बताता है आपको, वह जल्दी उठता है और इसकी आदत भी होगी दोस्तों। और पीछे क्या आ गया, ता, ता भी आ गया और इसकी आदत भी है दोस्तों। तो दोनों लॉजिक मिल गए, आप फ्रेम कर सकते हो। He gets up early in the morning, यानी कि उसकी आदत है और आदत बताने के लिए present indefinite का यूज़ करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है दोस्तों, वे सुबह चाय पीते हैं। क्या है दोस्तों, वे सुबह चाय पीते हैं। चाय पीना उनकी क्या है दोस्तों, आदत है। वो दूध भी तो, मिल्क भी तो पी सकते हैं दोस्तों, यानी कि चाय पीना उनकी आदत है। और आदत के लिए क्या यूज़ करना है, present indefinite का। और वे कौन है दोस्तों, वे है प्लूरल कैटेगरी, यानी कि वे है दे। तो दे प्लूरल कैटेगरी है। इस, इस बारे में मैं आपको आपके साथ पहले बात कर चुका हूँ। तो ट्रांसलेट करते हैं दोस्तों सेंटेंस हमारा, they drink tea in the morning, वे सुबह चाय पीते हैं। थर्ड सेंटेंस है दोस्तों, थर्ड एग्जाम्पल है, वह झूठ बोलती है। क्या है दोस्तों, वह झूठ बोलती है। तो दोस्तों झूठ बोलना उसकी क्या है, आदत है। और पीछे क्या आ गया दोस्तों, ती आ गया। झूठ बोलना उसकी आदत भी है और पीछे ती, ती भी आ गया। तो ये आपका present indefinite में बनेगा दोस्तों सेंटेंस। और बनाओगे कैसे, सी टेल्स अ लाई, यानी कि वो झूठ बोलती है, यानी कि पीछे ती आ गया। और सी कौन है दोस्तों, she third person singular category है। हमने बात की थी प्लूरल कैटेगरी और सिंगुलर कैटेगरी की, इससे पहले हम बात कर चुके हैं। अगर आपको वो क्लियर है तो आप आसानी से इसको बना सकते हैं दोस्तों। तो सेंटेंस क्या है, पॉजिटिव सेंटेंस है, अफर्मेटिव सेंटेंस है। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, मैं देर रात तक पढ़ाई करता हूँ। तो दोस्तों पीछे क्या आ गया, ता भी आ गया। और देर रात तक पढ़ाई करना क्या बन चुकी है मेरी दोस्तों, आदत बन चुकी है, आदत है। तो मैं बोलूँगा, सेंटेंस बनाऊंगा, I study a lot till late at night. I study a lot till late at night. तो दोस्तों आई, आई कौन सी कैटेगरी में आता है, प्लूरल कैटेगरी में। अ, हमने ऊपर लिखा हुआ था प्लूरल कैटेगरी और सिंगुलर कैटेगरी। तो आई के साथ दोस्तों present indefinite में क्या नहीं लगाना, एस और एस का कोई फंडा नहीं है दोस्तों। अब नेक्स्ट रूल पे मूव ऑन करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट रूल है for making a universal fact, यानी कि दोस्तों जब भी यूनिवर्सल फैक्ट की बात करोगे, यानी कि सार्वभौमिक सत्य, यानी कि या तो वो साइंस की, अ, साइंस की वजह से कोई सच बात हो, या यूनिवर्सल यानी कि एक सार्वभौमिक ब्रह्मांड की तरह, अ, तरीके से कोई सच बात हो। तो जब भी सच बात होगी दोस्तों हम present indefinite में बनाएंगे। एग्जाम्पल लेता हूं, जैसे मैं कह दूं कि मानव मरता है, क्या है दोस्तों? मानव मरता है। दोस्तों इसके पीछे ता भी आ गया, लॉजिक एक मिल गया, इसके पीछे ता भी आ गया। और दोस्तों ये सच है झूठ है? आप बोलोगे सच है, मानव मरता है तो बोलोगे दोस्तों present indefinite में बनाओगे, मानव क्या है? एक है दोस्तों, तो अ ह्यूमन डाइज, क्या बोलोगे? अ ह्यूमन डाइज। सच बात है दोस्तों, और सच हमेशा present indefinite में बनानी है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे नेक्स्ट एग्जाम्पल है सूर्य पूर्व से निकलता है। क्या दोस्तों? सूर्य पूर्व से निकलता है, पीछे क्या आ गया दोस्तों? ता भी आ गया। और ये बात दोस्तों सच है झूठ है? आप बोलोगे सच है, तो सच बात दोस्तों हमेशा present indefinite में आपको बनानी है, तो आपका सेंटेंस हो जाएगा the sun rises from the east. क्या बोलोगे दोस्तों? The sun rises from the east. अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, लकड़ी पानी पर तैरती है। क्या एग्जाम्पल है दोस्तों? लकड़ी पानी पर तैरती है। अब दोस्तों इसके पीछे क्या आ गया? ती भी आ गया। और ये बात दोस्तों सच है झूठ है बताओ? अगर पानी पे लकड़ी को फेंक दोगे आप, वो तैरेगी या डूब जाएगी? आप बोलोगे तैरेगी। सच बात है दोस्तों, सच है तो कहाँ पे बनाओगे दोस्तों? present indefinite बनाओगे। तो आप बोलोगे wood floats on water. Float का मीनिंग क्या होता है दोस्तों? तैरना। वुड लकड़ी होगी, फ्लोट्स ऑन वाटर, आपका सेंटेंस ट्रांसलेट हो गया दोस्तों। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, पानी हंड्रेड डिग्री पे उबलता है। दोस्तों हंड्रेड डिग्री पे पानी उबल जाता है या नहीं उबलता? आप बोलोगे उबल जाता है, बात सच है। और सच बात दोस्तों हमेशा present indefinite में आपको बनानी है। तो आप बोलोगे water boils at hundred degree Celsius, water boils at hundred degree Celsius. अब दोस्तों नेक्स्ट एग्जाम्पल है, नेक्स्ट एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि तारे रात को चमकते हैं। क्या है दोस्तों? तारे रात को चमकते हैं। ये बात झूठ है सच है दोस्तों? सच है, रात को तारे चमकते हैं। तो बोलोगे the stars shine, the stars shine at night. क्या बोलोगे दोस्तों? The stars shine at night. तो एग्जाम्पल ये कंप्लीट हो गया दोस्तों। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, बिल्लियां दूध पसंद करती है। क्या एग्जाम्पल है दोस्तों? बिल्लियां दूध पसंद करती हैं। तो ये बात सच है झूठ है दोस्तों? आप बताओ। आप बोलोगे ये बात हंड्रेड एंड टेन परसेंट सच है। तो बिल्लियां दूध पसंद करती हैं दोस्तों, आप बोलोगे कैट्स लाइक मिल्क। क्या बोलोगे दोस्तों? Cats like milk. दोस्तों कैट्स, कैट के पीछे ऐसा लगा दिया, प्लूरल कैटेगरी में चला गया दोस्तों। और प्लूरल कैटेगरी में मैंने बोला था प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आपको क्या नहीं लगाना दोस्तों, एस और एस का कोई फंडा नहीं है। बात सच भी है दोस्तों, और पीछे क्या आ गया? टी भी आ गया। क्या आ गया दोस्तों? बात सच भी है और पीछे टी भी आ गया दोस्तों। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, मैं कह दूं मानव के शरीर में दो सौ छह हड्डियां होती हैं। बात सच है झूठ है दोस्तों? बताओ मुझे। कभी भी कोई भी आपको लगे हिंदी में कि ये बात सच है दोस्तों, वो हमेशा present indefinite, indefinite में बनानी है आपको। तो मानव के शरीर में दो सौ छह हड्डियाँ होती हैं, तो दोस्तों ये बात सच है और पीछे क्या मिल गया आपको? टी भी मिल गया। देखो लॉजिक दो मिल गया आपको, टी भी मिल गया और बात भी सच है। तो दोनों तरीके से आपका कंफ्यूजन क्लियर होगी। तो बनाओगे दोस्तों इसको सेंटेंस को, the human body contains two zero six bones. क्या बोलोगे दोस्तों? The human body contains 206 bones. अब ये देखो दोस्तों, एक लॉजिक और बन गया, एक लॉजिक और आपके सामने आ गया। पीछे हमने वर्ड किए थे दोस्तों, कुछ वर्ब्स की थी, कंटेन वर्ड था दोस्तों वहाँ पे, क्या था? कंटेन वर्ड। और कंटेन वर्ड मैंने क्या बोला था? प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज करना है दोस्तों। ये लॉजिक भी मिल गया, ती वाला लॉजिक भी मिल गया और बात सच वाला लॉजिक भी आपको दोस्तों मिल गया। अगला एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों। जो पेड़ पौधे होते हैं ना दोस्तों, हमें ऑक्सीजन देते हैं। बात सच है झूठ है दोस्तों? आप बोलोगे सच है, तो सच हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में आपको बनाना है दोस्तों। इस सेंटेंस को प्लांट्स गिव अस ऑक्सीजन, क्या बोलोगे दोस्तों? प्लांट्स गिव अस ऑक्सीजन। तो आपका सेंटेंस 110% आराम से बन जाएगा दोस्तों। अगला एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों। मैं कहता हूं कि लोग धरती के साधनों पर निर्भर रहते हैं। क्या है दोस्तों? लोग धरती के साधनों पे निर्भर रहते हैं। अब ये देखो दोस्तों, पीछे क्या आ गया? ते आ गया। क्या आ गया दोस्तों? ते आ गया। और ये बात दोस्तों सच है झूठ है? हमें जो जितने भी पीपल होते हैं ना, वो धरती के साधनों पर निर्भर रहते हैं। सच बात है दोस्तों। और सच हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में आपको बनानी है दोस्तों। ट्रांसलेट होगा आपका people depend on earth's resources. कैसे बनाओगे दोस्तों? People depend on earth's resources. अब ये देखो दोस्तों, डिपेंड वर्ड के साथ क्या आ गया? ऑन। डिपेंड के साथ हमेशा दोस्तों ऑन प्रेपोजिशन आती है और डिपेंड का वो मीनिंग होता है दोस्तों निर्भर होना। क्या होता है दोस्तों? निर्भर होना। ए अगला नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं दोस्तों। मैं कहता हूं कि समय बहुत जल्दी जल्दी बीत जाता है। क्या बोलोगे दोस्तों? समय बहुत जल्दी जल्दी बीत जाता है। अब ये बात सच है झूठ है दोस्तों? ये बात 90, आप बोलोगे नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट लगती है सच है दोस्तों, सच है। टाइम बहुत जल्दी बीत जाता है। तो ये सेंटेंस हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में बनाओगे दोस्तों, और इसको बना, बनाने का तरीका होगा टाइम पासिज क्विकली। क्या बोलोगे दोस्तों? टाइम पासिज क्विकली। तो इतना क्लियर हो गया दोस्तों। एक एग्जाम्पल, दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं, आपका कंसेप्ट बहुत अच्छी तरह और क्लियर हो जाएगा दोस्तों। मैं कहता हूं कि मधुमक्खियां शहद बनाती हैं, बात सच है झूठ है दोस्तों? आप बोलोगे सच है। और सच हमेशा कहाँ पे बनाओगे दोस्तों? प्रेजेंट इंडेफिनिट में बनाना है आपको। मधुमक्खियां शहद बनाती हैं, तो सेंटेंस आपका ट्रांसलेट करना पड़ेगा आपको, बीज मेक हनी। क्या बोलोगे दोस्तों? बीज मेक हनी। तो सेंटेंस आपका आराम से बन जाएगा। मैं कहता हूँ अगला एग्जाम्पल है दोस्तों कि मकड़ियाँ जाले बनाती हैं। क्या है दोस्तों? मकड़ियाँ जाले बनाती हैं। तो ये देखो दोस्तों, सच है झूठ है ये बात आप बताओ। आप बोलोगे सच है क्योंकि मकड़ियाँ जाले बनाती हैं, तो आप बोलोगे स्पाइडर्स मेक वेब्स। क्या बोलोगे दोस्तों? स्पाइडर्स मेक वेब्स। तो दोस्त हम दोस्तों यूनिवर्सल फैक्ट्स के सेंटेंस हम फ्रेम कर चुके हैं। अब जो मैं ये रूल, नेक्स्ट रूल आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और थोड़ा सा आप अटेंशन करके देखिएगा, सुनिएगा आराम से, आपका कंसेप्ट 110% क्लियर हो जाएगा। तो देखो दोस्तों, अगला यूसेज है अ फ्यूचर शेड्यूल्ड इवेंट। देखो जब भी आपको दोस्तों फ्यूचर के बारे में बात करनी हो और आप बोलोगे कि मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, मतलब दोस्तों कहने का मतलब ये है कि किसी भी चीज़ के बारे में आप बात करोगे और उसका दोस्तों टाइम फिक्स होना चाहिए। क्या होना चाहिए दोस्तों? टाइम फिक्स होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है, गवर्नमेंट की मतलब सरकार की तरफ से उसका टाइम फिक्स होना चाहिए। तो वो दोस्तों बोला तो जाएगा गागेगी में, फ्यूचर में, और दोस्तों उसको सेंटेंस मतलब बनाओगे प्रेजेंट इंडेफिनिट में। क्या करोगे दोस्तों? वो बोला जाएगा गागेगी में और आप बनाओगे सेंटेंस को प्रेजेंट इंडेफिनिट में, यानी कि सरकार की तरफ तरफ से उसका टाइम टेबल फिक्स होना चाहिए। अब फिक्स शेड्यूल के लिए हम दोस्तों यूज़ करेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट। दोस्तों देखो मैं एग्जांपल लेता हूँ, जैसे एग्जांपल की हेल्प से आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा। जैसे मैं कह दूँ दोस्तों, मैं अगले सप्ताह पेरिस जाऊँगा। क्या एग्जाम्पल है दोस्तों? मैं अगले सप्ताह पेरिस जाऊंगा। अब दोस्तों इसके पीछे क्या आ गया? गा। क्या आ गया दोस्तों? गा। अब कई मतलब स्टूडेंट ये कर देंगे कि यहाँ पे विल लगा देंगे, सेल लगा देंगे, ये वाला फंडा लगा देंगे। दोस्तों ये देखो, जब मैं पेरिस जाऊंगा ना, मेरे वीज़ा का टाइम या टिकट का टाइम फिक्स होगा या नहीं होगा? आप बोलोगे फटाक से फिक्स होगा। अब दोस्तों ये सरकार की तरफ से फिक्स है ना, टल नहीं सकता ना, टल नहीं सकता। तो दोस्तों मैं ये फिक्स टाइम टेबल है और फिक्स टाइम टेबल के लिए मैं प्रेजेंट इंडेफिनेट का, प्रेजेंट इंडेफिनेट में इस सेंटेंस को फ्रेम करूंगा। बट बोल दिया मैंने फ्यूचर में और बनाऊंगा मैं तातेती में, तो मैं बोलूंगा I fly to Paris next week. क्या बनाऊंगा दोस्तों? I fly to Paris next week. अगला एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों, देखो प्लेन आठ बजे जाएगी। क्या दोस्तों? प्लेन आठ बजे जाएगी। अब इसके पीछे क्या आ गया दोस्तों? घी। और कई अब अभी भाग के कर देंगे, विल लगा देंगे, सेल लगा देंगे, जो भी लगाना है। तो दोस्तों ये देखो गी के गा गे गी के पीछे क्यों पड़े हुए हैं दोस्तों? ये बताओ, प्लेन का टाइम फिक्स होता है नहीं होता सरकार की तरफ से? बताओ, आठ बजे जानी है, ये दस बजे जानी है, यानी कि प्लेन का टाइम फिक्स होता है गवर्नमेंट की तरफ से। तो दोस्तों जब भी गवर्नमेंट की तरफ से टाइम फिक्स हो तो उसको आप प्रेजेंट इंडेफिनेट में बनाओगे। आप शायद मतलब आप बोल लो फ्यूचर में बोल लोगे, गागे में बोलोगे, बट बनाओगे प्रेजेंट इंडेफिनेट में। जैसे सेंटेंस बनेगा दोस्तों, the plane departs at eight P M. क्या दोस्तों? The plane departs at eight P M. दोस्तों सेंटेंस बना दिया प्रेजेंट इंडेफिनेट में और बोल दिया फ्यूचर में। थोड़ा सा लॉजिक है दोस्तों, प्रैक्टिस करोगे तो अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। अब अगली, अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, फिल्म कितने बजे शुरू होगी? क्या दोस्तों, फिल्म कितने बजे शुरू होगी? अब ये देखो दोस्तों, जो फिल्म है ना, फिल्म, फिल्म का टाइम टेबल है या नहीं है दोस्तों बताओ? आप बोलोगे टाइम टेबल है। फिल्म का टाइम टेबल है फिक्स, यानी कि फिक्स्ड टाइम टेबल है दोस्तों। और फिक्स टाइम टेबल के लिए हम यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनेट का यूज करेंगे। तो सेंटेंस बनाएंगे दोस्तों, what time does the movie start. क्या दोस्तों, what time does the movie start. अगला एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों, देखो कार्यक्रम सिक्स थर्टी बजे शुरू होगा, यानी कि साढ़े छः बजे शुरू होगा, कार्यक्रम साढ़े छः बजे शुरू होगा। अब दोस्तों इसके पीछे क्या आ गया? गा आ गया। आप गा, गा की तरफ मत ध्यान दो दोस्तों। अब ये देखो कार्यक्रम का जो टाइम है दोस्तों फिक्स है नहीं है? आप बोलोगे फटाक से फिक्स है। और फिक्स टाइम के लिए दोस्तों आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट में सेंटेंस बनाना है। तो मैं सेंटेंस बनाऊंगा दोस्तों, the concert begins at six thirty P M. क्या बोलोगे दोस्तों?
The concert begins at half past six P M. Half past six भी बोल सकते हो और सिक्स थर्टी पी एम भी बोल सकते हो दोस्तों। प्रेजेंट यानी कि सेंटेंस बना दिया present indefinite में और अपने माउथ से, अपने मुंह से बोल दिया दोस्तों गागेगी में, तो दोस्तों थोड़ा सा लॉजिक है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं। देखो देखो दोस्तों, जो सेल है ना दोस्तों, बिक्री है, यानी कि वो अगले हफ्ते ख़त्म हो जाएगी। क्या हो जाएगी? अगले हफ्ते ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों कभी आपने देखा होगा मतलब ये कभी बैनर लगे होंगे या मतलब कोई भी एड में देखा होगा, तो इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या होगा? The sale ends next week, the sale ends next week. यानी कि दोस्तों जो बिक्री है ना, जो मतलब आप मॉल वगैरह में जाते हो वहाँ पे बिक्री होती है, वहाँ पे सेल वगैरह लगती है, वो दोस्तों सेल का टाइम फिक्स होता है। और टाइम फिक्स के लिए दोस्तों यहाँ पे present indefinite में हमने सेंटेंस बना दिया। अब दोस्तों मैं बताता हूँ आपको, मैं कह दूँ कि जो हमारी मान के चलो हमारी जो क्लासेज होती है ना स्कूल में, क्लासेज होती हैं, उनका टाइम फिक्स होता है नहीं होता दोस्तों? नॉर्मली मतलब फिक्स होता है, होता है दोस्तों फिक्स। और वहाँ पे दोस्तों हम present indefinite में बना देंगे। मैं कह दूं दोस्तों क्लास पाँच मिनट में शुरू होगी। हिंदी क्या है दोस्तों? क्लास कक्षा पाँच मिनट में शुरू होगी। अब ये देखो दोस्तों, कक्षा का टाइम फिक्स है या नहीं है? आप बोलोगे फटाक से कक्षा का टाइम तो फिक्स है, यानी कि ग्यारह बजे लगनी है या बारह बजे लगनी है, फिक्स है दोस्तों। और गवर्नमेंट स्कूलों में फिक्स होता है। तो दोस्तों इस सेंटेंस को हमने बोल दिया गागेगी में और बनाएंगे present indefinite में। तो मैं बोलूंगा दोस्तों the class starts in five minutes, the class starts in five minutes. अब दोस्तों देखो यहाँ पे मैंने सेंटेंस बना दिया तातेती में और बोल दिया गागेगी में, ये डिफरेंस है दोस्तों। अब दोस्तों मैं आपको कुछ सिलेक्टेड वर्ब्स बताऊंगा, क्रिया बताऊंगा, यानी कि एक्शन वर्ब बताऊंगा। ये एक्शन वर्ब्स दोस्तों फिक्स टाइम टेबल को शो करेंगी। क्या करेंगी दोस्तों? फिक्स टाइम टेबल को शो करेंगी। अगर ये आपको कहीं पे भी मिल जाए दोस्तों किसी भी सेंटेंस में, तो वहाँ पे आप पाओगे कि लगभग एट्टी परसेंट आपको यूज़ मिलेगा, यानी कि फिक्स टाइम टेबल में। जैसे पहली वर्ब्स दोस्तों arrive, be, begin, close, depart, end, finish, fly, leave, open, start. तो दोस्तों ये कुछ सेलेक्टेड वर्ब्स हैं, आपको ये बताएंगी कि किसी भी चीज़ का टाइम फिक्स है। क्या दोस्तों? किसी भी चीज़ का टाइम फिक्स है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों। प्रैक्टिस करोगे तो आप क्लियर कर सकते हो दोस्तों इस कंसेप्ट को। अगर कोई भी दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, हम आपको डेफिनेटली रिप्लाई करेंगे। कोई भी आपको परेशानी होती है, फैस होती है, नोडस होती है, अडू होती है। तो अगले यूसेज की ओर मूव ऑन करते हैं दोस्तों।
तो अब हम दोस्तों नेक्स्ट रूल पे मूव ऑन कर चुके हैं। हमारा नेक्स्ट रूल है दोस्तों, in exclamatory sentences beginning with here and there, यानी कि दोस्तों जब भी here there से सेंटेंस की शुरुआत होगी और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होगा तो दोस्तों समझ लेना वहाँ पे आपको present indefinite sentence यूज़ करना है। फॉर एग्जांपल जैसे मैं कह दूँ शी कम्स here, वो यहाँ आती है। दोस्तों ये हियर उठ के आगे चला जाएगा और एक्सक्लेमेटरी बना देंगे इसको। जैसे मैं कह दूंगा here comes सी, क्या लिखेंगे दोस्तों, here comes सी। और एक और एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों, एग्जाम्पल है there she goes, क्या लिखेंगे दोस्तों, there she goes. या इसको ऐसे बना लो दोस्तों, शी गोज there, वो वहाँ जाती है। अब देयर को उठा के आगे ले आएंगे, there she goes, और पीछे एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस का हम साइन दे देंगे दोस्तों। जब भी here there से सेंटेंस की शुरुआत होगी सोच लेना वहाँ आपको क्या करना पड़ेगा, present indefinite sentence यूज़ करना पड़ेगा। और दोस्तों इनकी हिंदी हो जाएगी, देखो जब भी here there से सेंटेंस की शुरुआत होगी ना, इनकी हिंदी हो जाएगी लो वो आ गई। जैसे मैं कह दूं there, here comes the bus, क्या सेंटेंस है दोस्तों, here comes the bus, यानी कि इसकी हिंदी होगी लो बस आ गई। क्या बोलेंगे दोस्तों, लो बस आ गई। तो here there से सेंटेंस की शुरुआत होगी तो आपको present indefinite में दोस्तों लिखना पड़ेगा। या हालांकि हमें बोलते हुए लग रहा है कि हम पास्ट में बोल रहे हैं, बट बोलना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इसको जानना है दोस्तों। प्रेजेंट में बनाओगे, अब जो हमारी आइडेंटिफिकेशन है ना वो पास्ट की है दोस्तों। लो बस आ गई, आ गई यानी कि गई की बात क्या है, पास्ट की है, बट बोला पास्ट में है, बनाया प्रेजेंट में। थोड़ा सा लॉजिक है दोस्तों। अब नेक्स्ट रूल पे मूव ऑन करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट रूल हमारा फॉर अ हिस्टोरिकल प्रेजेंट। जब भी हिस्टोरिकल प्रेजेंट की बात करोगे दोस्तों, क्या बात करोगे, हिस्टोरिकल प्रेजेंट की बात करोगे तो वहाँ पे आपको present indefinite यूज़ करना पड़ेगा। यानी कि जो भी, यानी कि पास्ट की बातें हैं ना, भूतकाल की बातों को आप नया करके बताओगे दोस्तों, उनको ताज़ा करोगे, उनके बारे में थोड़ा सा दोबारा, उनके, यानी कि उनकी कहानियों को लेके आओगे दोबारा, तो आप दोस्तों present indefinite यूज, यूज़ करना पड़ेगा। जैसे मैं कह दूं हिंदी में एग्जाम्पल है दोस्तों, राम ने रावण को मारा। क्या है दोस्तों, राम ने रावण को मारा। अब इसके पीछे दोस्तों मारा यानी कि आ गया, और आ वाले सेंटेंस बोलते हो आप पास्ट में होते हैं दोस्तों। हमने ये बात है ना, ये एक कहानी है, एक स्टोरी है दोस्तों, और इसको हमने प्रेजेंट में ताज़ा कर दिया। तो प्रेजेंट में ताज़ा कर दिया तो दोस्तों ऐस, हम ऐसे नहीं बोलेंगे राम किल्ड रावण, ऐसे नहीं बोलेंगे दोस्तों, हम बोलेंगे राम किल्स रावण। क्या बोलेंगे दोस्तों, राम किल्स रावण। तो अगला एग्जाम्पल है दोस्तों, मैं कह दूं कि सुल्तान अपने कैपिटल भाग गया। क्या बोला दोस्तों? सुल्तान अपने कैपिटल भाग गया। दोस्तों बात क्या किसकी है? बात है पास्ट की, और इस, इस बात को हमने ताज़ा कर दिया प्रेजेंट में, और ताज़ा करने के लिए फ्रेश कर दिया दोस्तों इसको, और फ्रेश कर दिया तो इसको बोलेंगे immediately the Sultan hurries to his capital. क्या बोलेंगे दोस्तों? Immediately the Sultan hurries to his capital, यानी कि इस बात को हमने प्रेजेंट में ताज़ा कर दिया और पीछे इसके क्या आ गया? पास्ट की सेंस दे रहा है दोस्तों। पास्ट में नहीं बनाना है, कहाँ पे बनाना है दोस्तों? हमें बनाना है प्रेजेंट में। मैं कह दूं दोस्तों मोहम्मद, मोहम्मद, मोहम्मद गजनी था ना जो, मोहम्मद गजनी ने भारत पे अटैक कर दिया, यानी कि हमला कर दिया। तो दिया दोस्तों, यानी कि दिया वाली तो बात पास्ट में चली गई। अब पास्ट में चली गई ना दोस्तों, इस बात को हमने प्रेजेंट में ताज़ा कर दिया। अगर हमने इसका नाम ले दिया ना, इस लाइन का नाम ले दिया या कोई मतलब, अ, अतीत की बातें हैं ना जो दोबारा बोल दी अपने माउथ से, तो हमें प्रेजेंट में बनाना पड़ेगा दोस्तों। यानी कि मोहम्मद गजनी ने भारत पे अटैक कर दिया, तो यहाँ पे मैं बनाऊंगा प्रेजेंट में, बोला मैंने पास्ट में है, तो मैं बोलूँगा Muhammad of Ghazni attacks India. Attacked India नहीं आएगा दोस्तों, अटैक्स इंडिया आएगा। Muhammad of Ghazni attacks India. तो इतना कर लोगे दोस्तों। अगला एक एग्जांपल और ले लेते हैं। जैसे मैं कह दूं, यानी कि जो हज़रत इब्राहिम था ना दोस्तों, हज़रत इब्राहिम यानी कि आग में कूद गया। क्या दोस्तों? हज़रत इब्राहिम आग में कूद गया। तो गया तो दोस्तों पास्ट की बातें हैं, यानी कि गया जो हिंदी लाइन दे रही है पास्ट की बातें हैं। अब इसको दोस्तों इस बात को हमने ताज़ा कर दिया, और ताज़ा कर दिया तो दोस्तों हमें कहाँ पे बनाना पड़ेगा? हमें इसको present indefinite tense में दोस्तों बनाना पड़ेगा। तो मैं बोलूँगा दोस्तों Hazrat Ibrahim jumps into the fire. क्या बोलूँगा दोस्तों? Hazrat Ibrahim jumps into the fire. आज के बाद मत बोलना दोस्तों कि मतलब, अ, कोई किसी भी हिंदी लाइन के पीछे आपको पास्ट की सेंस दे रहा है तो पास्ट में बना दो। दोस्तों जितने भी फैक्ट हैं ना, जितनी भी कहानियाँ हैं बी-, बीते हुए कल की, तो दोस्तों अगर उनको आप ताज़ा करोगे ना, बताओगे किसी को बताते हुए, तो वहाँ पे आपको present indefinite यूज़ करना पड़ेगा दोस्तों। क्या यूज़ करना पड़ेगा दोस्तों? Present indefinite यूज़ करना पड़ेगा। नेक्स्ट रूल की ओर मूव ऑन करते हैं दोस्तों। तो अब हम नेक्स्ट रूल पे मूव ऑन कर चुके हैं दोस्तों। तो हमारा नेक्स्ट रूल क्या कहता है, जब भी दोस्तों हमें क्या मिले, व्हेन और व्हेनेवर के बाद हम सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज़ करेंगे। किसके बाद? व्हेन और व्हेनेवर के बाद हम present indefinite tense का प्रयोग करेंगे। जैसे मैं कह दूं दोस्तों, जब वह यहाँ आएगा वह फल लाएगा। तो दोस्तों ये बताओ मुझे, ये हिंदी लाइन है आपके सामने और दोनों में क्या आ गया पीछे, गा गा। तो ये देखो, और पहले ही लाइन में क्या आया वह है जब। तो दोस्तों जब वाला सेंटेंस है ना, जब के बाद हम प्रेजेंट इंडेफिनेट में इसको फ्रेम करेंगे दोस्तों। तो मैं कह दूंगा जब वह यहाँ आएगा, when he comes here he brings fruits, he brings fruits. तो दोस्तों जब के बाद, व्हेन के बाद मैंने क्या लगा दिया, present indefinite का यूज़ कर दिया। और यहाँ पे मैंने आगे भी present indefinite का यूज़ कर दिया दोस्तों। यहाँ पे आप विल भी लगा सकते हो, when he comes here he will bring fruits. तो यानी कि present indefinite का यूज़ भी कर सकते हो आगे, और आप विल भी लगा सकते हो दोस्तों। तो ये तो हो गया हमारा when ever और व्हेन के बाद हम present indefinite का यूज़ करते हैं दोस्तों। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, जब कभी बारिश होगी तो छत रिसने लगेगी, यानी कि छत से पानी आने लगेगा। तो दोस्तों ये देखो पीछे क्या आ गया, गी, और आगे भी गी। तो यहाँ पे दोस्तों देखो आगे क्या आ गया, जब, यानी कि व्हेन, जब कभी, when ever, when ever की हिंदी क्या होती है, जब कभी। तो दोस्तों ये जब कभी वाली लाइन है ना, हम present indefinite में बनाएंगे, हम लिखेंगे whenever it rains the the roof leaks, यानी कि whenever it rains the roof leaks. तो यानी कि हम इसको present indefinite में फ्रेम करेंगे दोस्तों। और जो आगे when ever से आगे वाला सेंटेंस है, ये हमने प्रेजेंट, ये भी हमने present indefinite में बना दिया। यहाँ पे आप विल भी लगा सकते हो दोस्तों, आप लिस्ट, आप बोल सकते हो the roof will leak. क्या बोलोगे, the roof will leak. तो दोस्तों ये आपकी कंफ्यूजन दूर होगी। अब दोस्तों मैं आपके सामने कुछ वर्ड्स, कुछ और रूल्स बताने वाला हूँ। नेक्स्ट रूल की ओर मूव करते हैं दोस्तों। अब हम नेक्स्ट रूल पे मूव ऑन कर चुके हैं दोस्तों। दोस्तों जब भी हमें मिले, जब मेन वर्ब या फ्यूचर में हो, क्या है दोस्तों, जब मेन वर्ब फ्यूचर में हो तो कंडीशनल सेंटेंसेस में if, till, as soon as, when, unless, before, until, even if, in case, as के बाद present indefinite tense में यूज़ करेंगे। यानी कि मेन वर्ब आपकी फ्यूचर में हो दोस्तों, और ठीक इन वर्डों के बाद हमें present indefinite tense लेके आना पड़ेगा। तो एग्जाम्पल लेता हूं दोस्तों मैं, एग्जाम्पल है अगर बारिश होगी तो मैं बाहर नहीं जाऊंगा। तो दोस्तों अगर लग के, जो अगर लगा हुआ है ना, ये अगर वर्ड हिंदी शब्द है ये, इसके पीछे सेंटेंस है ना दोस्तों, अगर बारिश होगी, इतना सेंटेंस ये दोस्तों, ये सेंटेंस हम present indefinite में बनाएंगे, क्योंकि इसके इफ़, अगर की हिंदी क्या होती है, यानी कि इंग्लिश क्या होती है, इफ़, और इफ़ वाला सेंटेंस हम present indefinite में बनाएंगे, और आगे वाला सेंटेंस आपका किस में है दोस्तों, फ्यूचर indefinite में। तो मैं कह दूंगा दोस्तों हमारी इंग्लिश ट्रांसलेशन होगा, If it rains I will not go out, if it rains I will not go out. तो दोस्तों इफ वाले क्लोज में कौन सा टेंस यूज कर दिया हमने? Present indefinite tense use कर दिया दोस्तों। कहाँ पे कर दिया? Present indefinite. और इट के बारे में मैं दोस्तों आपको बता चुका हूँ, it third person singular category में आता है दोस्तों इट। और it positive sentence में जब भी आएगा दोस्तों, इसके साथ मेन वर्ब के साथ क्या लगाएंगे दोस्तों? या लगाएंगे एस या ई एस। तो दोस्तों रेन वर्ड के पीछे क्या आया हुआ है? एन। और एन उन उस बॉक्स में दोस्तों क्या दिया हुआ था? ओ एस एच एक्स ये कुछ था। अगर वो आता तो ई एस लग जाता, अगर उनमें से कुछ भी नहीं है तो सिंपल एस। तो if it rains I will not go out. तो दोस्तों ये, ये आपको पैटर्न समझ में आ गया। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। हम इंतज़ार करेंगे जब तक वह नहीं आए, आएगी। क्या दोस्तों? हम इंतज़ार करेंगे जब तक वह नहीं आएगी, यानी कि जब तक वह नहीं आएगी हम इंतज़ार करेंगे। तो दोस्तों जब तक की इंग्लिश होती है आपकी अंटिल। क्या होती है दोस्तों? अंटिल। अंटिल और अनलेस के बाद दोस्तों कभी भी नोट नहीं आता। क्या नहीं आता दोस्तों? अंटिल और अनलेस के बाद आपको कभी भी नोट नहीं मिलेगा। तो मैं सेंटेंस बनाऊंगा दोस्तों, until she comes we shall wait. Until she comes we shall wait. तो दोस्तों इंग्लिश ट्रांसलेशन ये हो गया। और अंटिल के बाद दोस्तों कौन सा टेंस यूज कर दिया हमने? Present indefinite tense. कौन सा टेंस यूज कर दिया दोस्तों? Present indefinite tense हमने यूज कर दिया। तो दोस्तों इन सेंटेंसेस के बाद यानी कि इन वर्डों के बाद दोस्तों हमें present indefinite tense use करना है। क्या यूज करना है? Present indefinite tense हमें यूज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर नेक्स्ट रूल की ओर मूव ऑन करते हैं दोस्तों। तो हमारा नेक्स्ट रूल है दोस्तों, कोटेशंस एवं किसी के कथन को सिंपल present tense में लिखा जाता है। यानी कि दोस्तों जब भी कोटेशन की बात करोगे और किसी के कथन को हम present indefinite tense में लिखेंगे। फॉर एग्जांपल दोस्तों, our teacher says the sun rises in the east. यानी कि जब भी कोटेशन में कोई भी सेंटेंस आ गया उसको हम present indefinite tense में लिख सकते हैं दोस्तों। अगर मैं कह दूं दोस्तों, Ram says birds fly and fish swim, तो दोस्तों कोटेशन मार्क में मैंने कौन सा टेंस यूज कर दिया? Present indefinite tense use कर दिया दोस्तों। अब ये आपको कोटेशन वाला समझ में आ गया होगा दोस्तों। एक सेकंड जो एंड पॉइंट रहता है दोस्तों, इसका एंड पॉइंट है। अब नेक्स्ट रूल की ओर मूव ऑन करते हैं दोस्तों। तो हम नेक्स्ट रूल की ओर मूव ऑन कर चुके हैं दोस्तों। देखो न्यूज़पेपर की हेडलाइंस में present indefinite tense का यूज किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट रूल क्या है हमारा? न्यूज़पेपर की हेडलाइंस में present indefinite tense का यूज किया जाता है दोस्तों। पहला एग्जाम्पल आपके सामने, पीस टॉक्स फेल, यानी कि जो शांति की बातें हैं ना वो फेल हो गई दोस्तों, यानी कि असफल हो गई। मैं बता दूं आपको, जब भी आप न्यूज़पेपर की हेडलाइंस की बात करोगे ना दोस्तों, हालांकि मैं मानता हूं वो बातें पास्ट की होती है दोस्तों, घटित हो गई, यानी कि वो घटित होती हैं दोस्तों, पहले ही हो जाती हैं। और जब आप न्यूज़पेपर की हेडलाइंस देखोगे ना, आपको वो प्रेजेंट टेंस में मिलेगी, आप लिखी हुई प्रेजेंट टेंस में मिलेगी, रिटर्न मिलेगी प्रेजेंट टेंस में, बट वो बोली जाएगी दोस्तों पास्ट में। जब आप बोलते हो आइडेंटिफिकेशन होती है पास्ट इंडेफिनिट की, खाया पिया उठा बेटा, यानी कि या साउंड आ जाती है पीछे, वो वाली सेंस है। जैसे मैं कह दूं पीस टॉक्स फेल, यानी कि जो शांति की बातें हैं ना वो फेल हो गई दोस्तों, न्यूज़पेपर की हेडलाइंस है दोस्तों। नेक्स्ट एग्जाम्पल है दोस्तों इसी रूल का, great earthquake kills 1000 people, great earthquake kills 1000 people. अब देखो बहुत बड़ा भूकंप आया दोस्तों और कितने लोगों, कितने लोग मर गए दोस्तों, कितने लोगों को मार दिया, 1000 पीपल, 1000 लोगों को मार दिया। यानी कि ये न्यूज़पेपर की हेडलाइंस है दोस्तों। और ये किल, किल एक वर्ब है दोस्तों और अर्थक्वेक एक सिंगुलर सब्जेक्ट है हमारा, इस वजह से यहाँ पे किल्स कर दिया, ऐसा लगा दिया दोस्तों। अब ये देखो न्यूज़पेपर की हेडलाइंस है, बोल दिया कहाँ पे मैंने, 1000 लोगों को मार दिया, यानी कि या आ गया पीछे, पास्ट इंडेफिनिट में बात कर ली हमने, बट लिखा कहाँ पे दोस्तों हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट में, क्योंकि न्यूज़पेपर की ये हेडलाइंस है दोस्तों। एक एग्जांपल और ले लेते हैं, ले लेते हैं इसी रूल का दोस्तों। Titanic sinks 1500 die, Titanic sinks 1500 die, यानी कि टाइटैनिक डूब गया दोस्तों और कितने लोग मर गए, 1500 लोग मर गए। तो दोस्तों ये लाइन, ये न्यूज़पेपर की हेडलाइंस है दोस्तों, और ये बोल दी मैं, हिंदी है इसकी दोस्तों पास्ट की, और लिख कहाँ पे दिया हमने, present indefinite tense में लिख दिया। तो दोस्तों जहाँ तक ये, अ, बेसिक करवाना था, ये present indefinite के बारे में डेप्थ में बताना था, हम बता चुके। फिर भी अगर कोई भी आपका डाउट रहता है दोस्तों, मैं मान सकता हूँ अगर कोई मुझसे मिस्टेक हुई है या जो भी लगता है आपको यहाँ पे मैंने फोट किया है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। हम आगे वाली आने वाली वीडियो में, अपकमिंग वीडियो में हमारा इंप्रूवमेंट डेफिनेटली करेंगे दोस्तों। देखो दोस्तों कोई परफेक्ट नहीं होता, nobody is perfect in this world, but हम we will try our best, हम अपना बेस्ट करने की कोशिश करेंगे और आपको अच्छा मटेरियल प्रोवाइड करवाने की कोशिश करेंगे। जितना डेप्थ में बताना था दोस्तों मैंने बता दिया, और आप इसको शेयर कर देना और लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों, और कमेंट ज़रूर छोड़ देना, अ, कमेंट बॉक्स में। So thank you very much, have a nice day guys.